Solar eclipse, new moon का टाइम, navratras बिगिन हो रहे हैं और पूरे देश भर में नया साल मनाया जा रहा है। अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग नाम दिए जाते हैं और हमारा हैप्पी न्यू ईयर अब से स्टार्ट होगा। तो इन चारों डॉट्स को कनेक्ट करते हुए ये पर्टिकुलर वीडियो है। आप हमेशा वेट करते हैं कि New Moon पे क्या एक्टिविटी करनी है मैम, New Moon पे क्या रिचुअल करना है मैम, क्योंकि इस बार ये चार चार चीज़ें हो रही हैं, चार एनर्जीज़ की हम बात कर रहे हैं, तो इन चारों को मैं कनेक्ट करते हुए, डॉट्स को कनेक्ट करते हुए आपके साथ एक्टिविटी भी शेयर करूंगी और साथ साथ में कुछ चीज़ों के बारे में, वो कहते हैं ना, I I lit the torch towards those areas, ताकि आपको समझ में आ जाए कि ये चार एरियाज कैसे सिग्निफिकेंस आपकी लाइफ में इस इस टाइम पर होने वाले हैं।
I'm a mother, teacher, guide and a friend, and these are my life lessons. I'm Dr. Neeti Kaushik and welcome to my channel Nitty Gritty with Dr. Neeti Kaushik.
नया साल एज पर हिंदूज हमारा नया साल बिगिन हो रहा है। नया साल, नई इंटेंशन, नई सीड्स, नए थॉट्स, वो सब चीज़ों के लिए ये ऑप्टिमम टाइम है, ये बेस्ट टाइम है। लेकिन इसके साथ साथ कहीं ना कहीं एक चिंता है कि Solar Eclipse भी है और एक्लिप्स भी पार्शियल Solar Eclipse नहीं है, it is complete total solar eclipse. Well, USA में है, कनाडा में है, नॉर्थ अमेरिका में है और मेक्सिको में है, जहाँ पूरे अच्छे से दिखेगा। होने का मतलब ये नहीं कि कहीं और नहीं है, लेकिन इंडिया में दिखेगा नहीं। इसका मतलब ये नहीं कि एक्लिप्स नहीं है। पूरा अर्थ, जब भी एक्लिप्स होती है तो पूरे अर्थ की एनर्जी में चेंज होता है, हम सब कहीं ना कहीं इम्पैक्टेड होते हैं इससे। तो इसलिए ना हम देख तो नहीं पाएंगे, लेकिन उस एक्लिप्स का जो कहते हैं ना, जो द बर्न आउट या जो जो प्रॉब्लम्स हैं वो हम अपनी लाइफ में ऑलरेडी जूझ रहे होंगे, बिकॉज फर्स्ट एक्लिप्स और सेकंड एक्लिप्स, इन दो के बीच में हम इस टाइम पे हैं। अब आ जाते हैं तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ पे। इस समय पर कायरन एस्टेरॉयड मून के, चंद्रमा के बहुत करीब है और ये एक तरह से बात करता है हीलर की। इसको हम वुंडेड हीलर भी कहते हैं। तो ऐसे में जहाँ जहाँ वुंड्स ट्रिगर हुए हैं आपकी लाइफ में, अगर आपकी ज़िंदगी में इस समय कुछ डिफ़िकल्ट टाइम चल रहा है, फिज़िकली, मेंटली, इमोशनली, फिनेंशियली, तो ऐसे में आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप हीलिंग करिए। इनफैक्ट हीलिंग आपके लिए मस्ट है और ये हीलिंग इसलिए मस्ट है क्योंकि जो कायरन एस्टेरॉयड है वो बात करता है उन टाइमलाइंस की जो आपकी प्रेजेंट टाइमलाइंस है, यानी इस वाला जन्म या प्रीवियस टाइमलाइंस, जो पुराने आपके जन्म के अलग अलग कार्य रहे होंगे, जो अलग अलग कार्मिक डेट्स रहे होंगे, वो जैसे कहते हैं ना जख्म फिर से हरे हो गए, तो उस कर्जे को, उस जख्म को भरने का टाइम है, उस कर्जे को उतारने का टाइम है। ऐसे में आपके लिए मैं ज़रूर ज़रूर कहूँगी कि प्लीज़ ये जो 9 दिन आ रहे हैं, इन 9 दिनों की एनर्जीज़ को अपनी ज़िंदगी में उतारिए और उस चीज़ के लिए अपोलोजाइज़ करिए और उन पुराने ब्रूजेस को हील करिए, पुराने ज़ख्म को हील करेंगे हम। इनमें से कोई भी एरिया में प्रॉब्लम है तो हम क्या-क्या करेंगे, हम आत्म नमस्ते करेंगे। इसके अलावा हम होपोनोपोनो प्रेयर रेगुलरली अपना पार्ट बनाएंगे 9 दिन तक। I am sorry, please forgive me, thank you, I love you, ये 4 सेंटेंसेस हैं। आपको हर रोज़ सोने से पहले आंख बंद करके मन में बोलने हैं, दोहराने हैं। कोई भी ऐसी चीज़ जो आपकी लाइफ में इस समय पटरी पर नहीं है, जो आपको पुराने लेसन्स को इक्वेट करने आई है, उनको प्रॉपरली मतलब एक तालमेल बिठाने आई है, तो उनको हमें सही करना है। क्लैरिटी हो गई, यानी कि आपको इन 9 दिनों तक कोशिश करनी है कि उन चीज़ों को आप उनके लिए कहते हैं ना हर्जाना भर पाएँ या अपोलोजाइज कर पाएँ। और मैंने इसी से रिलेटेड एक वीडियो बनाई थी navratras की कि 9 दिन जो हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो प्लीज़ देख लीजिएगा, वो मैंने फ्राइडे को डाली थी और फ्राइडे वाले वीडियो में आराम से क्लियरली एक्सप्लेन किया है कि इम्पोर्टेंस क्या है 9 दिनों की और इन 9 दिनों के अंदर हम कैसे हर एनर्जी के साथ जुड़ सकते हैं। तो जब आप 9 डेज़ की 9 एनर्जी समझेंगे, जो वीडियो के लास्ट में मैंने समझाया है, तो आप किससे रेजोनेट करेंगे। अगर आपकी फिनेंशियल इशू है तो कौन सा माँ का स्वरूप है या कौन सी एनर्जी का स्वरूप है जिससे आपको हेल्प लेनी है। अगर आपकी फिनेंशियल इश्यूज हैं तो, अगर आपकी रिलेशनशिप इश्यूज हैं तो, अगर आपकी हेल्थ इश्यूज हैं तो, तो हर एक एरिया से रिलेटेड इश्यूज को एक्सप्लेन बहुत ढंग से किया है। प्लीज़ उस वीडियो को देख लीजिएगा, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। अब आ जाते हैं हम new year, new beginning, new moon और इस टाइम की कौन सी एक्टिविटीज़ हैं जिनको करने से हम अपनी लाइफ में एक अलग सा मैजिक क्रिएट करने वाले हैं। अगले 18 महीनों के लिए हमें कुछ चीज़ें प्लान करनी है और अभी करनी है। लंबी चौड़ी एक्टिविटी नहीं है, तो अब यहाँ वीडियो को पॉज कर दीजिएगा, मैं जल्दी से बता देती हूँ आपको क्या-क्या सामान चाहिए होगा इस New Moon की एक्टिविटी के लिए। New Moon की एक्टिविटी के लिए हमें सबसे पहले तो अपना ऑरा क्लेंस करना है और कोई भी हर्ब्स से हम करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा, जिसमें सेज या पालो सांटो या इवन इंसेंस और ऐसी इंसेंस जो कि आर्टिफिशियली फ्लेवर्ड ना हो वो मत लीजिएगा, जिसमें आप आर्टिफिशियल सेंट्स डाल के यूज़ करते हैं, उसकी बजाय आप धुनी यूज़ करेंगे या कपूर यूज़ करेंगे, वो बेटर होगा। दूसरी चीज़ आपको चाहिए चार बे लीव्स। बे लीव्स क्या हुए? तेज पत्ते सबके किचन में होते हैं, नहीं होते हैं तो मंगा लीजिएगा। अगर फिर भी नहीं है तो कागज़ के चार <laughs> टुकड़े काट लीजिएगा, वो भी चलेंगे। प्रेफर करिएगा, बे लीव्स नहीं है तो घबराना नहीं, कागज़ पर लिख लेंगे हम। तीसरी चीज़ हमें दिया चाहिए होगा। चौथी चीज़ एक प्लेट चाहिए होगी, क्योंकि बे लीव्स को बर्न करने के बाद जो एशेज़ होंगे वो हम प्लेट में इकट्ठा करेंगे, क्योंकि अब की बार हमें फ्लश नहीं करने, अब की बार हमें यूनिवर्स में ब्लो करने हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आपको जो चाहिए होगी वो पेन चाहिए होगा, और पेन किस कलर का लेना है आपने, या तो रेड लेना है या आपने ब्लू कलर का पेन लेना है। रेड कलर का स्पेसिफिकली मेंशन कर रही हूँ क्योंकि ये New Moon एरीज में है और ऐसे में एरीज की एनर्जी होती है फायरी एनर्जी, हनुमान जी की एनर्जी, रेड कलर की एनर्जी, तो हमें रेड पेन का यूज़ करना ज़्यादा उत्तम रहेगा। तो अब हम स्टार्ट करते हैं एक्टिविटी। सारा सामान आपका रेडी हो गया। अब क्या करना है, आपने सबसे पहले आराम से मंदिर में बैठना है। अगर आप मंदिर में नहीं जा सकते हो, आपके पीरियड्स हैं, आपके मेंसेस हैं, आपके लिए मुश्किल है, तो आप कहीं पे भी किसी भी रूम में बैठ के ये एक्टिविटी कर सकते हो। किसी भी टेबल पे ये दिया जला सकते हो, आप कहीं पे भी किसी भी रूम से कर सकते हो। इसके बाद आपको इंसेंस, अगरबत्ती, धूनी, कपूर, पालो सांटो ऑरा क्लेंजिंग के लिए जो भी आपने लिया है उसको आपको बर्न करना है उसी दिए से। बर्न करने के बाद आपको right from your head to your toe, मतलब आपको अपने पूरा ऊपर से लेकर नीचे तक एंटी क्लॉकवाइज क्लेंजिंग करनी है। तो कितनी बार करनी है, आप एक बार कर सकते हैं, आप तीन बार कर सकते हैं, पांच बार कर सकते हैं, इट इज़ इनफ। इसके बाद आप अपने आप को क्लेंस करेंगे, फिर आप जाएंगे अपने घर के मेन डोर पे। मेन डोर से अंदर एंटर करेंगे और मेन डोर से अपने जैसे अगरबत्ती को घुमाते हुए या धूनी को घुमाते हुए या पालो सांटो सेज जो भी आपके पास है उसको घुमाते हुए आप पूरे घर में चक्कर लगाएंगे। हर एक रूम में जाना है आपको, हर एक रूम में क्लेंस करना है। कोशिश एक चीज़ और करनी है, आप अपने घर की जब जिस टाइम क्लेंजिंग कर रहे हैं उस टाइम अपने घर की खिड़कियां बंद मत रखिएगा, मतलब जाली की बंद रख सकते हैं, शीशे की खिड़कियां खोल दीजिएगा, दरवाजे खोल दीजिएगा, ताकि जितनी भी नेगेटिव एनर्जी है वो घर से बाहर निकल पाए, और ये आपके लिए मस्ट है। तो ये अब पूछेंगे क्वेश्चन, मैम ये कब करना है? आपकी श्रद्धा आपको जिस समय समय मिले करिए। शाम को करते हैं तो नथिंग लाइक इट. इसके अलावा आपको जब समय मिलेगा आप कर सकते हैं, no hard and fast rule. और जब आपने क्लेंजिंग पूरे घर की कर दी और अपनी भी कर ली, तो हम क्या बोलेंगे? I remove heavy stuck energies. मैं हैवी और स्टक एनर्जीज खुद की और मेरे घर की रिमूव करती हूँ, करता हूँ। My energy is lifted and is moving freely in my body. मेरी एनर्जी अपलिफ्टेड फील कर रही है और मेरी पूरी बॉडी में फ्रीली मूव कर रही है। इसके बाद हमने मनोर्जवम मारुतुल्य वेगम जितेंद्रियम बुद्धिमता वरिष्ठम, बहुत खूबसूरत है, आप ज़रूर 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 सुनेंगे। स्पेसिफिकली मैंने ये बोला है हनुमान जी का क्योंकि it is related with Aries and it is related, Aries की बात करते ही हनुमान जी का सबसे पहले विचार आता है, right? And also it talks about your head. तो हमने इन, इनको सुनना है। अगर आपको वो पीस नहीं मिल रहा तो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, नहीं मिल रहा तो आप क्या करेंगे, तो ऐसे में आप नॉर्मल हनुमान चालीसा भी सुन सकते हैं। चलिए जी, पाँच से सात मिनट सुनने के बाद आप इसको बंद करेंगे और अब हमारी प्रक्रिया शुरू होती है। बे लीव्स, तेज पत्तों पर कुछ लिखना है। क्या लिखना है? हर एक पत्ते पर एक एक सेंटेंस लिखना है। मैं आपको चार सेंटेंस दे रही हूँ, इंग्लिश में बोल रही हूँ। अगर आपको इनको हिंदी में लिखना है तो आप हिंदी में भी लिख सकते हैं, आप अपनी किसी भी भाषा में लिख सकते हैं, Tamil, Malayalam, Telugu, whatever language you want to use, आप इसको अपने हिसाब से लिख सकते हैं। पहला सेंटेंस हम लिखेंगे, I am grateful to the universe for blessing me much more than I deserve. फिर से रिपीट कर दूं, I am grateful to the universe for blessing me much more than I deserve. हम हर चीज़ जब भी बिगिन करते हैं ग्रैटिट्यूड से करते हैं, धन्यवाद से करते हैं। दूसरा बे, बे लीफ लेना है, दूसरे पत्ते पे क्या लिखना है, I am blessed with growth mindset. आपको अपने माइंडसेट को ग्रोथ माइंडसेट में लाना है, लैक माइंडसेट में नहीं लाना। अगर हम लैक माइंडसेट में अक्सर रहते हैं और हमें उसको पुश करके दूसरे जोन में लाना है तो हम क्या लिख रहे हैं, I am blessed with the growth mindset. तीसरा पत्ता उठा लीजिए, उसमें क्या लिखना है, I am confident and strengthening my emotional intelligence. I am confident and strengthening my emotional intelligence. इसके लिए हम अक्सर तितर बितर रहते हैं, तो आप तीसरी चीज़ जो भगवान से मांग रहे हैं वो ये मांग रहे हैं। और चौथा पत्ता लेकर चौथी बे लीफ पे हमने लिखना है, I am connected with my spiritual purpose. I am connected with my spiritual purpose. हम सब का कोई पर्पस है, हम सब कुछ करने आए हैं धरती पर, टाइम वेस्ट करने नहीं आए हैं, राइट? अभी अलग बात है कि हम समय वे-, आधे टाइम वेस्ट ही करते रह जाते हैं। तो जैसे ही आपने ये चारों सेंटेंसेस चारों पत्तों पर लिख दिए, फिर से कह देती हूँ पत्ते नहीं है तो कागज़ पर लिख दीजिएगा। इसके बाद हम एक एक करके पत्ते को पढ़ेंगे और पढ़ के दिल के पास लाएंगे, thank you God, thank you universe, और उसको बर्न करेंगे। फिर दूसरा पत्ता उठाएंगे, उसको पढ़ेंगे, दिल के पास लाएंगे, बर्न करेंगे। तीसरा पत्ता, चौथा पत्ता। और हर बार जब हम बर्न करें, प्लीज़ ध्यान रखिएगा आपकी उंगली नहीं जल जाए, हाथ नहीं जल जाए। तो मैं अक्सर क्या करती हूँ, मैं वो ट्वीज़र होता है ना, जिससे अपने वो आईब्रो वाले, अ, ट्वीज़ करते हैं तो उस उससे मैं पकड़ लेती हूँ पत्ते को ताकि मेरा हाथ नहीं जले और वो लास्ट तक जल, आराम से पत्ता पूरा तेज पत्ता जल भी जाता है। और उसकी जो एशेज़ हैं वो मैंने कहा था स्टील की प्लेट है उसमें कलेक्ट करेंगे, स्टील की प्लेट में कलेक्ट हो गए। अब इसके बाद हम बाहर निकल के बालकनी में हैं, गार्डन में हैं, जहाँ भी हैं, हम उन एशेज़ को ब्लो कर देंगे एयर में। अगर आपको लगता है नहीं नीचे वाले शोर मचाएंगे, अगर हम फ्लैट्स में रहते हैं नहीं हो पाएगा मैम, तो आप उनको सिंपली किसी गमले में भी डाल सकते हैं। हो गया जी। अब हमारी आती है लास्ट, वापस आएंगे कमरे में जहाँ दिया जलाया था, हाथ जोड़ेंगे, थैंक यू बोलेंगे और थैंक यू बोलने के बाद अगले दिन से, यानी नवरात्रा का जो पहला दिन है, नवरात्रा पे क्या क्या एक्टिविटी करनी है उस वीडियो में समझाई है। आप नवरात्रा के 9 दिन तक क्या कर सकते हैं वो एक्टिविटीज़ प्लस नौ दे, देवी के 9 स्वरूप के साथ जुड़ सकते हैं। प्लस बहुत इम्पॉर्टेंटली बेस्ट टाइम है 369 manifestation को अपनी लाइफ में उतारने का, यानी आपको जो भी फिजिकल रियलिटी की नीड्स हैं, मतलब जो भौतिक नीड्स हैं, उन नीड्स को लेते हुए अगर आप कोई भी चीज़ मैनिफेस्ट करना चाहते हैं तो पहले नवरात्रे से बेस्ट टाइम है। इन 9 दिनों के अंदर first Navratra, second, third, fourth, fifth, six, seventh, eight, ninth, 9 के 9 दिनों में से कोई सा भी दिन चूज़ कर लीजिएगा। और 369 manifestation का जो मेथड है उसका भी मैं लिंक <laughs> डाल दूंगी डिस्क्रिप्शन में, ताकि अगर आपने वो वीडियो ना देखी हो तो वो भी आप देख लें। और आपको उसमें भी मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया कि कैसे करना है, और आप उस मेथड को यूज़ करते हुए कुछ भी जो अपनी फिज़िकल रियलिटी में लाना चाहते हैं वो ला सकते हैं। ठीक है, बहुत लंबा चौड़ा नहीं था, एक्सप्लेन करने में समय लगा, वरना 10 मिनट की एक्टिविटी, 7-8 मिनट लगेंगे आपको हनुमान जी की वो प्रेयर के लिए, 3 से 4 मिनट लगेंगे आपको पूरे घर में घूमने में जहां आप स्मज कर रहे हैं, और इसके अलावा 3 से 4 मिनट लगेंगे आपको वो बे लीफ की एक्टिविटी करने में और उसको ब्लो करने में। दैट्स इट। और फिर ऑब्वियसली नवरात्रा की डिटेल्स तो नवरात्रा वीडियो में है ही। I hope this is more than enough. आपको अच्छे से समझ आ गया होगा, आपको बहुत अच्छे से क्लैरिटी ऑफ थॉट मिला होगा। मैं आप सबको नववर्ष की ढेरों ढेरों शुभकामनाएं देती हूँ। आने वाला साल आपकी ज़िंदगी में हर दिशा में, हर एरिया में, आपकी लाइफ में आपको और दो कदम आगे, आगे लेकर जाए और आपके सभी सपने पूर्ण हो। नमस्ते, thank you and once again God bless you all.